नमस्ते बच्चों, आपका दिन शुभ हो। मैं श्रीमती भारती द्विवेदी, शिक्षिका शासकीय सुभाष उच्चतर माध्यमिक उत्कृष्ट विद्यालय भोपाल, आपका कक्षा बारहवीं विषय जीव विज्ञान की कक्षा में स्वागत करती हूँ। आज हम अध्ययन करेंगे अध्याय तेरह, जीव और समष्टियाँ, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, जिसके मुख्य बिंदु हैं अनुकूलन, पौधों में अनुकूलन, जंतुओं में अनुकूलन। प्रत्येक जीव में चाहे वह जंतु हो या वनस्पति, स्वयं को अपने चारों ओर के वातावरण के अनुरूप ढालने की क्षमता पाई जाती है। यदि किसी जंतु या वनस्पति का उसके वातावरण को ध्यान में रखते हुए अध्ययन किया जाए तो ज्ञात होता है कि प्रत्येक जीव तथा उससे विभिन्न अंग उनके वातावरण के अनुरूप परिवर्तित हो जाते हैं। ये परिवर्तन जीव की रचना, कार्य की, व्यवहार तथा स्वभाव इत्यादि सभी से संबंधित होते हैं। इनके फलस्वरूप जीव अपने वातावरण का पूर्ण सदुपयोग कर सकता है, जिससे जीव परिवर्तित वातावरण के अनुरूप परिवर्तित होकर अपने को विशेष वातावरण में जीवित रखने योग्य बना लेता है और नष्ट होने से बच जाता है। अतः किसी जीव में स्वतः नियमन, आत्म परीक्षण तथा जाति की रक्षा के लिए जो विशेषताएं पाई जाती हैं उन्हें हम अनुकूलन कहते हैं। अनुकूलन के फलस्वरूप जीवों तथा उनके वातावरण में सामंजस्य स्थापित रहता है। किसी विशेष वातावरण में सफलतापूर्वक जीवन यापन करने के लिए पौधों और जंतुओं की संरचना एवं कार्यकी आदि में होने वाले परिवर्तन को हम अनुकूलन कह सकते हैं। पौधों में अनुकूलन। अपने प्राकृतिक आवास के आधार पर पौधे निम्न प्रकार के होते हैं। जलोद्भिद हाइड्रोफाइट्स, मरुद्भिद जीरोफाइट्स, समोद्भिद मीजोफाइट्स, लवणोद्भिद होलोफाइट्स। जलोद्भिद। जलोद्भिद पौधे वे पौधे हैं जो अधिकांशतः जल में पाए जाते हैं या उन स्थानों पे जहाँ पर ज़्यादा जल होता है।
जल निमग्न पौधे, सबमर्ज्ड प्लांट्स। जल निमग्न पौधे वे हैं जो पानी की सतह के नीचे पाए जाते हैं। उदाहरण हाइड्रिला, पोटोमोजिटॉन, वेनिसलेरिया। निमग्न पौधों के प्रमुख आकार की लक्षण। इनका पादप काय प्लांट बॉडी प्रायः पतला व कोमल होता है। यह प्रायः पीले हरे रंग के होते हैं। इनमें पत्ती बहुत पतली और शल्की होती है। इनमें तना पतला होता है और म्यूसिलेज से ढका होता है। इनमें वायु, अब इनके हम शारीरिक लक्षण या एनाटॉमिकल फीचर्स देखते हैं। इनमें बड़े-बड़े वायु स्थान पाए जाते हैं। क्यूटिकल या तो पूर्णतः अनुपस्थित है या बहुत कम विकसित होता है। इनमें प्रायः एपिडर्मल कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट होता है। इनमें स्टोमेटा अनुपस्थित होते हैं। यदि कभी स्टोमेटा उपस्थित होते हैं तो वह अक्रियाशील होते हैं। इनकी पत्तियों में मीजोफिल ऊतक पैलिसेड और स्पंजी पैरेन्काइमा में भिन्न नहीं होता है। इनमें यांत्रिक ऊतक जैसे स्क्लेरेन्काइमा प्रायः अनुपस्थित होता है या बहुत कम विकसित होता है। इनमें वस्कुलर बंडल, वस्कुलर वेसल्स कम विकसित होती हैं। इनमें द्वितीयक वृद्धि सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती है। इनमें केवल पतली भित्ति वाला पैरेन्काइमा होता है। तैरने वाले पौधे, इस प्रकार के पौधे पानी की सतह पर तैरते हैं, रहते हैं तथा दो प्रकार के होते हैं। पहला, स्वतंत्रता पूर्वक तैरने वाले पौधे। यह पौधे पानी की सतह पर स्वतंत्रता पूर्वक तैरते हैं तथा जल और वायु दोनों के संपर्क में रहते हैं। यह पौधे पानी की धारा के प्रवाह के साथ-साथ दूर तक चले जाते हैं। इन पौधों में जड़ें भूमि में चिपकती नहीं है। उदाहरण, फ्री फ्लोटिंग प्लांट्स जो हैं वो हैं लेमना, एंजोला, सेल्विनिया, जलकुंभी, पिस्टिया। स्वतंत्रता पूर्वक तैरने वाले पौधों के लक्षण। इनके पौधे छोटे अथवा आकार में बड़े हो सकते हैं, जिनमें जड़ें अविकसित या अनुपस्थित होती हैं। इन पौधों की जड़ों पर मूल टोपी की जगह स्थान पर रूट पॉकेट पाई जाती है। इन पौधों का वृंत पीटियोल स्पंजी और फूला हुआ होता है। यह पौधे हरे रंग के होते हैं।
इनमें वायु स्थान पाए जाते हैं जो बहुत बड़े होते हैं। पत्तियों की ऊपरी सतह पर स्टोमेटा पाए जाते हैं। इनकी पत्तियों में मीजोफिल ऊतक पैलिसेड और स्पंजी पैरेन्काइमा में भिन्न होता है। इनमें यांत्रिक ऊतक अनुपस्थित होते हैं। इनमें द्वितीयक वृद्धि नहीं होती है। स्थायी तैरने वाले पौधे, फिक्स फ्लोटिंग प्लांट। इन पौधों की पत्तियाँ पानी की सतह पर तैरती रहती हैं, परंतु संपूर्ण पौधा मिट्टी में जड़ों द्वारा चिपका रहता है। उदाहरण कमल और विक्टो, विक्टोरिया रजिया। स्थायी तैरने वाले पौधों के लक्षण। इन पौधों में जड़ें पूर्ण विकसित होती हैं। इनमें तना भूमिगत राइजोम होता है। इनके पर्णवृंत लंबी और स्पंजी होती है। पत्तियों की ऊपरी सतह वैक्सी कोटिंग से कवर होती है, जिसमें इनमें बड़े-बड़े वायु स्थान पाए जाते हैं। पत्तियों की ऊपरी सतह पर स्टोमेटा पाए जाते हैं। इनकी पत्तियों में मीजोफिल ऊतक पैलिसेड व स्पंजी पैरेन्काइमा में भिन्न होता है। इनमें यांत्रिक ऊतक अनुपस्थित होते हैं और सेकेंडरी ग्रोथ द्वितीयक वृद्धि नहीं पाई जाती है। जल स्थलीय पौधे। इस प्रकार के पौधे प्रायः छिछले तालाबों या अत्यधिक नमी वाले स्थानों पर पाए जाते हैं। इन पौधों की जड़ें तथा तने का कुछ भाग जल में तथा शेष भाग वायवीय होता है। उदाहरण सैजिटेरिया, टाइफा, रेनेनकुलस एक्टिविलस और पॉलीगोनम। जल स्थलीय पौधों के प्रमुख लक्षण। इनमें जड़ें पूर्ण रूप से विकसित होती हैं। इनकी पत्तियाँ क्यूटिकल युक्त होती हैं। इनकी पत्तियों के दोनों सतह पर स्टोमेटा होते हैं। इनकी पत्तियों में मीजोफिल ऊतक पैलिसेड और स्पंजी पैरेन्काइमा में भिन्नित होता है। मरुद्भिद पौधे, जीरोफाइट्स। मरुद्भिद पौधों के अंतर्गत अत्यंत शुष्क जलवायु एवं शुष्क भूमि में पाए जाने वाले पौधे आते हैं। उदाहरण नागफनी, कैक्टस, बबूल और आक। मरुद्भिद पौधों में अनुकूलन के कारण। मरुद्भिद पौधे शुष्क वातावरण में होते हैं, अतः वे निम्नलिखित कारणों से अनुकूलन करते हैं। जल के अवशोषण के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जल के संग्रहण के लिए, वाष्पोत्सर्जन की दर को कम करने के लिए और प्रकाश को परावर्तित करने के लिए।
इनमें वाहिनी ऊतक पूर्ण रूप से विकसित होते हैं। इनमें वायु स्थान उपस्थित होते हैं। इनमें कुछ मात्रा में यांत्रिक ऊतक भी पाए जाते हैं। इनमें एक्टोडर्मिस मोटी होती है। यह पौधे प्रायः सीधे होते हैं और इनकी पत्तियाँ विभिन्न प्रकार से रूपांतरित होती हैं। लवणोद्भिद पौधे, इसके अंतर्गत वे पौधे आते हैं जो अधिक लवणों प्रतिशत वाली भूमि पर उगते हैं। इन भूमि में कुछ घुलनशील लवण जैसे नमक, मैग्नीशियम सल्फेट, मैग्नीशियम क्लोराइड आदि पाए जाते हैं। लवण युक्त भूमि वाले पौधे समुद्र के किनारे पाए जाते हैं। होलोफाइट्स समुद्र के किनारे दलदली स्थानों पर पाए जाते हैं। यह मैंग्रोव वनस्पति का निर्माण करते हैं। समुद्रित पौधे सामान्य जलापूर्ति वाले स्थानों में वृद्धि करने वाले पादप कहलाते हैं। यह पादप लंबे समय तक ना तो जल की अत्यंत कमी को, न ही जल की अधिक उपलब्धता वाले क्षेत्रों में वृद्धि कर सकते हैं। उदाहरण फसल पादप और उद्यान पादप। अभी हमने समझा कि अनुकूलन के आधार पर पौधे किस प्रकार वर्गीकृत किए गए। अब जंतुओं में अनुकूलन के प्रकार। जंतुओं में अनुकूलन, ये पहला संरचनात्मक अनुकूलन, ऐसे संरचनात्मक परिवर्तन जो किसी जीव को वातावरण विशेष में जीवन यापन करने में सहायता करे, उसे संरचनात्मक अनुकूलन कहते हैं। यह निम्नलिखित है। धावक अनुकूलन, ऐसे परिवर्तन जो किसी जीव को तेज दौड़ने में सहायता करते हैं, धावक अनुकूलन में आते हैं। तेज दौड़ने वाले जंतुओं की टांगें लंबी होती हैं। इनकी उंगलियां, उंगलियां विकसित, अविकसित और संख्या में कम होती हैं। हिरण और घोड़े उदाहरण। वायवीय अनुकूलन, वायवीय अनुकूलन मुख्य रूप से पक्षियों में पाया जाता है। पक्षियों में वायवीय अनुकूलन निम्न है। इनका शरीर हल्का होता है, वायवीय अस्थियां पाई जाती हैं, इनमें पूर्ण विकसित उड़न पेशियां पाई जाती हैं, केवल एक अंडाशय होता है और मूत्राशय अनुपस्थित होता है।
मरुस्थलीय अनुकूलन। मरुस्थलीय ऐसे अनुकूलन जो ये अनुकूलन उन जीवों में पाया जाता है जो कि मरुस्थलीय परिस्थितियों में जीवन यापन करते हैं। उदाहरण ऊँट। इसमें ये प्राणी पानी की बचाव हेतु अपना अनुकूलन अधिकांश करते हैं। इनमें सुरक्षा अपना मरुस्थलीय सुरक्षा के लिए करते हैं। मरुस्थलीय प्राणियों को स्वयं को अत्यधिक गर्मी, शीत और अंधेरों से बचाना होता है, इसलिए ये प्राणी रक्षात्मक रूप से भी इनमें युक्तियाँ पाई जाती हैं। वह जल के वाष्पीकरण को रोकने के लिए इनकी सतह पर शल्क या कंटक होते हैं। ये शरीर इनकी उपापचयी क्रियाएँ जो हैं वो कम होती हैं और जिनसे कि पानी की मात्रा बचती है। ऊँट वगैरह में रेत में जो प्राणी होते हैं उनमें रेत से बचने के लिए नासा छिद्र में कपाट होते हैं और ऊँट में नेत्रों की ऊँट ऊँटों में ये नेत्रों की भांति बंद हो सकते हैं। जलीय अनुकूलन। ऐसे अनुकूलन जो जल में निवास करने में सहायता करते हैं उन्हें जलीय अनुकूलन कहते हैं। मछलियों का शरीर, मछलियाँ इसका सर्वोत्तम उदाहरण है। मछलियों का शरीर धारा रेखीय होता है, ग्रीवा नहीं होती है। मछलियों में तैरने के लिए फिन पाए जाते हैं। मछलियों में श्वसन गिल्स के द्वारा होता है और लेटरल लाइन सिस्टम पाया जाता है। जलीय पक्षियों, कछुआ, मेंढक आदि में तैरने के लिए पाद में जाल पाए जाते हैं। खनन अनुकूलन। गुफाओं तथा बिल बनाकर रहने वाले जंतु खनन प्राणी कहलाते हैं तथा इनकी संरच इनकी संरचना में हुए परिवर्तन खनन अनुकूलन प्रदर्शित करते हैं। खनन प्राणियों का शरीर अधिकतर लंबा, पतला तथा रंगहीन होता है तथा इनके उपांग लंबे व क्षीण होते हैं। नेत्र अल्प विकसित व कार्यहीन होते हैं, किंतु इनकी घ्राण शक्ति और स्पर्श क्षमता अत्यधिक विकसित होती है। इनमें बिल बनाने की क्षमता होती है। परजीवी अनुकूलन। परजीवी स्वभाव के अनुकूल जीवों में भिन्न प्रकार के संरचनात्मक अनुकूलन पाए जाते हैं। सरलतम शरीर संरचना, प्रचलन अंगों की अनुपस्थिति, संवेदी अंगों और आहार नाल का अभाव, जनन अंगों का अत्यधिक एवं विशेष रूप से विकसित होना, परजीवियों में जीवन अपने अनुरूप पाए जाने वाले अनुकूलन हैं।
रक्षात्मक अनुकूलन, ऐसे अनुकूलन जो जीवों को प्राकृतिक शत्रुओं से रक्षा प्रदान करते हैं, रक्षात्मक अनुकूलन प्रोटेक्टिव एडेप्टेशन कहलाते हैं। इनके अनेक जंतुओं में रंग बदलने की क्षमता पाई जाती है, वह भी एक सुरक्षात्मक अनुकूलन है, जैसे मेंढक, गिरगिट, कैमिलियन आदि में रंग बदलने की क्षमता पाई जाती है। अनुहरण, मिमिक्री, अनेक जंतु अनुहरण द्वारा रक्षा प्राप्त करते हैं। इनमें जंतु किसी अन्य प्राकृतिक वस्तु के समान दिखाई देता है और वह अपने शत्रु से बच जाता है। ये आप चित्र में देख रहे हैं जाइंट लीफ इंसेक्ट, पत्ती पत्ती कीट है, ये पर्ण कीट है और ये बिल्कुल पत्ती के समान दिखाई दे रहा है, जिससे कि यह इसके इसका शिकार करने वाला इसको नष्ट नहीं कर पाता है। दूसरा उदाहरण है स्टिक इंसेक्ट। इसमें आप चित्र में देख रहे हैं ये कीट है जो कि सूखी टहनी की तरह दिखाई दे रहा है और यह जब पेड़ पर होता है तो पता नहीं चलता है कि यह ये कीट है या पेड़ की कोई टहनी सूखी हुई है। ये रक्षात्मक, ये मिमिक्री का उदाहरण है। फिर कैमोफ्लेज, कुछ जंतु जो हैं वो छद्म रूप धारण कर लेते हैं और अपना बचाव कर लेते हैं। ये देखिए पहले बफ टिप मॉथ है जो बिल्कुल लकड़ी की तरह दिखाई दे रहा है। ये लॉन्ग लीफ है, इसको आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पत्ती पर एक कीड़ा दिखाई देगा, बिल्कुल पत्ती के सदृश है। फिर एक बटरफ्लाई दिख रही है आपको जो कि बिल्कुल सूखे पत्ते की तरह है और ये सब जो है ये छद्म रूप रूप रखा हुआ है, कैमोफ्लेज के आ, को प्रदर्शित कर रहे हैं। शीत निष्क्रियता एवं ग्रीष्म निष्क्रियता। शीत निष्क्रियता, अनेक जंतु अत्यंत ठंड या शुष्क गर्म वातावरण में अपने आवास में माइग्रेट करने में असमर्थ होते हैं। अतः अत्यधिक शीत से बचने के लिए ये जंतु भूमि के अंदर चले जाते हैं, जिसे शीत निष्क्रियता कहते हैं।
ग्रीष्म निष्क्रियता। अत्यधिक गर्मी से बचने के लिए जंतु भूमि के अंदर ठंड स्थानों में चले जाते हैं, इसे ग्रीष्म निष्क्रियता कहते हैं। इस दौरान जंतुओं की कार्य की क्रियाएँ अत्यंत धीमी हो जाती हैं। मेंढक ग्रीष्म निष्क्रियता और शीत निष्क्रियता दोनों को ही प्रदर्शित करता है। डायपाज। कुछ जीवों में प्रतिकूल दशाओं में परिवर्धन निलंबित कर दिया जाता है। इस अवस्था को डायपाज कहते हैं। झीलों और तालाबों में रहने वाले अनेक जंतु प्रतिकूल परिस्थितियों में डायपाज में चले जाते हैं। ये सभी जो है, ये ताप नियंत्रण के प्रति अनुकूलता प्रदर्शित करने के लिए होते हैं। पुनरावृत्ति। बच्चों, आज हमने जाना कि किसी विशेष वातावरण में सफलतापूर्वक जीवन यापन के लिए जंतुओं की संरचना, कार्य की आदि में परिवर्तन जो है वो अनुकूलन कहलाते हैं। पौधे और जंतु दोनों ही अपने वातावरण के अनुसार अपने को अनुकूलित कर लेते हैं, उनकी शारीरिक संरचनाएं परिवर्तित हो जाती हैं। अभ्यास कार्य। आज का अभ्यास कार्य के प्रश्न इस प्रकार हैं। प्रश्न पहला, स्वतंत्रता पूर्वक तैरने वाले पौधों के लक्षण लिखिए। प्रश्न दूसरा, मरुद्भिद पौधों में अनुकूलन के कारण लिखिए। प्रश्न तीसरा, शीत निष्क्रियता एवं ग्रीष्म निष्क्रियता में अंतर लिखिए।